श्री राधे राधे। भक्तों, सामान्य मनुष्य जो होते हैं वो अपने सांसारिक लाभ, आर्थिक लाभ, इस पर बहुत ध्यान देते हैं, किंतु जो भगवान के प्रिय संत जन, भक्त जन हैं, वे अर्थोपार्जन की ओर दृष्टि नहीं रखते, बल्कि अर्थ का महानतम सुंदर शुद्धतम उपयोग कैसे हो इस पर ध्यान देते हैं। अर्थात वो खर्च करने पर ध्यान देते हैं कि हमको खर्च कैसे करना है, और सामान्य मनुष्य कमाई कैसे करनी है, अर्जन कैसे करना है, इस पर ध्यान देते हैं। अधिक से अधिक हम कमा लें, इस पर ध्यान होता है सांसारिक बद्ध प्राणियों का। और अधिक से अधिक हम अपना जो कुछ है सब परमार्थ में खर्च कर डालें, ये परमार्थी भगवत भक्तों का लक्षण होता है। महाराज जी श्री Raghunath Das Ji के अंदर ऐसी ही सामान्य प्रवृत्ति थी। वो तो कभी ध्यान ही देते थे कोई हमारे लिए पैसा ला रहा है। हाँ, जरूर ये देखते थे कि ये भगवान के भोग के लायक नहीं तो नहीं लेते थे, उसे हटा देते थे। एक छोटी सी डंडी रखते थे, उससे हटा देते थे, और उसका उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा हो इस पर जरूर ध्यान देते थे। एक बार की घटना है भक्तों, एक कोई घोड़ा बेच करके आया था और बत्तीस रुपए महाराज जी के चरणों में चढ़ाया। बत्तीस रुपए का मतलब बत्तीस हजार समझना आप, बत्तीस रुपए चांदी के। अब ये सौ वर्ष से ज़्यादा पहले की बातें हैं। महाराज जी का जन्म लगभग ढाई सौ वर्ष पहले हुआ था, तो ये बातें जो हैं सौ डेढ़ सौ वर्ष पहले की हैं। तो जब बत्तीस रुपए उसने चढ़ाया तब महाराज जी ने आँख खोल दिया और उसको धीरे से डंडी से अपने लकड़ी से उसको हटा दिया दूर। वैसे आंख बंद किए ध्यान में थे, लेकिन उनको दिखलाई पड़ गया कि कुछ आया है जो अशुद्ध है, तो उसको लकड़ी से उन्होंने हटा दिया और क्या बोले कि इसमें घुड़ाइंदा आ रही है। उस व्यक्ति ने कुछ बात नहीं किया था, वो तो चरणों में लाके बत्तीस रुपये अर्थात बत्तीस हजार रुपये वर्तमान के चढ़ा दिया था। उन्होंने डंडी से हटा दिया, बोले इसमें घोड़ाइंद आ रही है, अर्थात ये घोड़ा बेच करके लाया है।
उनका मतलब ये था कि इसमें इसने फालतू मुनाफा कमाया है, ठगाई का काम किया है, ऐसी कुछ बात समझ में आई, इसलिए बोले ये भगवान के भोग के काम का नहीं है, ये पैसा भगवान के भोग के काम का नहीं है। अब आप समझिए इस बात को कि महान पुरुष जो भी पैसा मिल जाए सब भगवान के काम में जल्दी नहीं लेते। ये जिनको मालूम हो जाता है कि नहीं ये सही नहीं है तो उस पैसे को नहीं काम में लेते, भगवान के काम में नहीं लेते, दूसरे काम में भले लेते हो। जैसे कहीं सफाई करना है ऐसे कार्य में, या गाय के चारे के काम में भले कोई ले लेता हो, हम नहीं जानते इस बात को। जैसे मालवीय जी महाराज से लोगों ने कहा था कि जिन्होंने पैसा ऐसा दिया है जिनकी पवित्रता का पता नहीं, तो उससे क्या उपयोग करेंगे महाराज जी आप? बोले वो सबका टट्टी घर बनवा देंगे। मदन मोहन मालवीय जी ने कहा कि जिस पैसे का पता नहीं है कि पवित्र है क्या पवित्र है, किसी पूंजीपति ने दिया है, उन सबसे टट्टी घर बनेंगे, और हजारों टट्टी घर बनने थे, उसमें काम में लगाया। तो भगवान के भोग के लिए बहुत पवित्र धन चाहिए। और महाराज बहुत से गरीब लोग या चालाक चतुर लोग महाराज जी के सामने से मुट्ठी भर के रुपए धीरे से उठा लेते थे जब महाराज जी के नेत्र बंद होते थे, या आंख खुली हो तो महाराज जी अपना सिर घुमा लेते थे दूसरी तरफ कि हम नहीं देख रहे हैं, तुमको जो ले जाना हो ले जाओ। उस समय सिक्के का रिवाज ज़्यादा था, कागज के रुपए नहीं होते थे। तो चाहे वो चांदी के रुपए हों चाहे तांबे के रुपए हों, अर्थात सिक्के, तांबे के सिक्के होते थे, रुपए चांदी के होते थे। एक पैसा, दो पैसा, अर्थात आधा आना, एक आना, दो आना, चार आना, आठ आना, इस तरह से सिक्के होते थे। वैसे चांदी की भी चवन्नी अठन्नी होती थी, और रुपए के सिक्के तो चांदी के ही होते थे। तो वो महाराज जी गिनते नहीं थे, सब एक बड़ी सी परात, आप समझिए बहुत बड़ी परात, उसमें सब भरा रहता था, लोग उसमें लाकर चरणों में रखते, फिर उसको सेवक लोग डाल देते उसमें। तो उसमें से भर मुट्ठी कोई चालक उठाता धीरे से ले जाता कि महाराज जी नहीं देख रहे हैं, ले जाएं। महाराज जी आंख बंद किए हैं, ध्यान कर रहे हैं भगवान का, और या तो सिर घुमा लिया दूसरी तरफ, आंख खुली थी तब भी कि हम नहीं देख रहे हैं, ले जाओ तुम।
और जब वो व्यक्ति जो मुट्ठी भर के रुपए उठाता था तो कपड़े में अपने रख लेता, तब महाराज जी सामने मुंह करते। ऐसे खूब चोरी करते थे लोग। भक्तों कुछ तो मजबूरी बस करते थे, बहुत गरीबी के कारण, और कुछ लोगों का स्वभाव था चोरी करने का। लोग समझते कि महाराज जी की आंखें बंद है, देख नहीं रहे। वास्तविकता ये थी भक्तों की भगवान श्री राम जानकी महाराज Raghunath Das Ji के सामने ही रहते थे, उनकी लीला होती रहती थी, उन प्रभु की श्री सीताराम जी की लीलाओं का दर्शन करते रहते थे महाराज जी, इसलिए नेत्र बंद रखते थे। लेकिन उनको ये भी पता चल जाता था कि कोई चोरी किया है, तो वो सोचते थे कि बेचारा दुखी गरीब होगा, परेशान होगा, इसलिए इसको न देखना ही ठीक है, तो उसको देखते नहीं थे। हाँ, मालूम जरूर हो जाता था कि पैसा चुराया है किसी ने, किंतु उसके लिए कभी किसी से कुछ कहते ही नहीं थे। अद्भुत रहनी सहनी थी महाराज जी की। भक्तों, पुराणों में वर्णन है कि सृष्टि के प्रारंभ में कुछ पर्वतों के पंख थे, तो वो उड़ जाते थे। अब इन बातों को लोग गप समझेंगे, लेकिन बिल्कुल प्रारंभिक सृष्टि की बात है। तो उसको इंद्र ने वज्र से पंख काट दिया कि पर्वत उड़ जाते हैं तो नुकसान बहुत होता है जनता का। तो उस समय मैनाक नाम का एक पर्वत था जो पाताल में भाग गया था। आप लोगों ने सुंदरकांड में पाठ किया ही होगा। भगवान के महान भक्त श्री हनुमान जी जब लंका जा रहे थे जानकी की खोज में, तो मैनाक को यह आदेश मिला था कि हनुमान जी को विश्राम दो समुद्र के बीच में। तो हनुमान जी ने विश्राम नहीं किया था, केवल स्पर्श करके चले गए थे। तो ऐसा वर्णन भी मिलता है भक्तों कि ये मैनाक जो है अंतर्धान भी हो जाता है, दैवी शक्ति उसके अंदर। उस समय पंख कटने के भय से भाग गया था। जब कोई बड़ा पर्व होता है तो वो गंगा, जमुना, सरस्वती, सरयू, शारदा आदि नदियों में नीचे से प्रकट होता है बड़े पर्व पर स्नान करने के लिए। तो अथाह जल भी घुटने भर हो जाता है। जहाँ अथाह जल होता है, बहुत गहरा है, वहाँ जल घुटने भर हो जाता है, क्योंकि नीचे से मैनाक आ जाता है।
ये कोई बड़ा पर्व ऐसा पड़ा था अयोध्या जी में जहाँ सरयू जी पर मेला लगा था, बहुत भीड़ थी। महाराज जी के साथ अर्थात रघुनाथ दास बाबा के साथ हजारों आदमी बैठे थे। श्री महाराज जी जान गए कि मैनाक इस समय नीचे से आया है। महान पर्व देखकर और सरयू मैया के माध्यम से श्री अयोध्या धाम का स्पर्श करने के लिए आया है। तो महाराज जी को, रघुनाथ दास बाबा को पता चल गया, तो सरयू जी के उस पार निकल गए, क्योंकि जल बहुत कम कम हो गया, घुटने भर जल हो गया, नीचे से मैनाक आ गया और सारे सेवक साधु महात्मा भक्त लोग सब पीछे पीछे चलते गए, सरयू मैया को पार कर गए। और अथाह जल जो था पहले सरयू जी में वो घुटने के बराबर हो गया। और महाराज जी जब उस पार गए सरयू जी के उस पार, तब तो उस समय पुल तो होता नहीं था सरयू जी में, अब तो पुल वहाँ बना हुआ। तो बहुत भक्त लोग इकट्ठे हुए और भक्त लोगों में धनवान भी बहुत से थे, गरीब भी थे। तो खूब वहाँ धन लोगों ने भेंट किया चरणों में और सबका भंडारा कर दिया। महाराज जी उसमें से रुपए लेके नहीं आए अयोध्या जी, बोले करो भंडारा खूब। कई कई हजार लोग भंडारा का प्रसाद पाना प्रारंभ किए। तो उनके जो शिष्य थे महाराज जी के, श्री जगन्नाथ दास जी, और इन्हीं जगन्नाथ दास जी महाराज के शिष्य थे बेणी माधव दास जी, जिनका चरित्र मैंने आपको चार वर्ष पहले सुनाया था। और उन वेणी माधव दास जी महाराज के शिष्य थे श्री राम मंगल दास जी महाराज, जिनका चरित्र आपको विस्तृत में सुना चुका हूँ उन्नीस भागों में। पहले संक्षिप्त सुनाया था चार वर्ष पहले और अभी दो महीने पहले विस्तृत सुनाया। तो जगन्नाथ दास जी महाराज, जिनको मझले महाराज जी कहा जाता था, बाबा Raghunath Das Ji के बहुत प्रिय शिष्य थे, बड़े योग्य थे। तो उन्होंने इस घटना को बतलाया था भक्तों को इस प्रकार से सरयू मैया में मैनाक नीचे से आ गए थे, तो अथाह जल सरयू जी का घुटने के बराबर हो गया और सबको लेकर महाराज जी सरयू पार चले गए थे बिना किसी नाव के चलते हुए।
बहुत सी घटनाएं होती थी, दैवी स्वभाव महाराज जी का था। एक बार की घटना महाराज जी के साथ चबूतरे पर ऐसी घटना हुई कि हजारों सेवक साधु बैठते थे जहाँ, बहुत विशाल चबूतरा पहले बना था वहाँ। तो श्री महाराज जी आंखें बंद कर भगवान की नाना प्रकार की लीला देखा करते थे। एक साधु कहीं से आए और चबूतरा की ऊंचाई अट्ठारह सीढ़ी थी, तो सीढ़ी कच्ची बनी हुई थी, साधु ऊपर चढ़ गए और श्री महाराज जी के दाहिने हाथ की छिनगुनिया उंगली, जिसको कनिष्ठिका कहा जाता है, वहाँ छिनगुनिया बोलते हैं, उसे शुद्ध नाम कनिष्ठिका, जो सबसे छोटी उंगली। साधु ने महाराज जी के दाहिने हाथ की कनिष्ठिका उंगली को अपने दांत से कस के काट लिया। तब महाराज जी ने आंख खोल दी तो साधु सामने खड़ा था और महाराज जी की उंगली से खून बह रहा था। तो महाराज जी ने हाथ उठा करके कहा, देखो साधु बड़ा भूखा है। अब आप सोचिए, यदि महाराज Raghunath Das Ji के अलावा दूसरा कोई होता तो महाराज उसको तुरंत पुलिस के हवाले करता या मारपीट करवा देता, दंड देता उसको। लेकिन महाराज रघुनाथ दास जी बाबा बोले, साधु बड़ा भूखा है, उंगली मुंह में डाल लिया, इसको बहुत अच्छी मिठाई खिलाई जाए, मिठाई मंगाओ, लाओ खिलाओ, बहुत भूखा साधु। महाराज पता नहीं क्यों उसको ऐसा तमोगुण आया था कि महाराज जी की उंगली को चबा गया, बल्कि खून निकाल दिया। तब वो रोने लगा चरणों में रोल लोट करके साधु, और बोला, महाराज जी हमसे बड़ी गलती हुई, हमने बड़ा पाप किया। तो बाबा Raghunath Das Ji बोले, नहीं पाप नहीं है, तुमने कुछ नहीं किया, ये हमारे ठाकुर जी ने, हमारे भगवान ने मेरी परीक्षा की है कि मैं ऐसी स्थिति में अपनी वृत्ति को बिगाड़ तो नहीं लूंगा, इसलिए मेरी परीक्षा प्रभु ने की है कि मेरी साधुता में कोई कमी तो नहीं है, मैं कितना सहन कर सकता हूँ, कितना क्षमाशील हूँ, इस चीज को देखने के लिए प्रभु ने मेरी परीक्षा की, भगवान श्री सीताराम जी ने। ऐसा महाराज जी ने बताया भक्तों। महाराज जी का ऐसा स्वभाव था कि उनको कष्ट आए शरीर पर तो उसको बिल्कुल एकदम ऐसे कर देते थे जैसे उनको उससे कोई मतलब ही नहीं है। अपने कष्ट, अपने शरीर पर आए हुए कष्ट को बड़े आराम से झेल जाते थे। दूसरे के ऊपर कष्ट आया तब उस कष्ट को दूर करने के लिए लग जाते थे।
और जैसे उनके आचरण के द्वारा संतों को शिक्षा दी जा रही थी कि भजन करने वाले इस प्रकार से चलो, अपने ऊपर कष्ट आए तो उसको सहन कर लो, दूसरों के कष्टों को दूर करो, भगवान तुमको अपना लेंगे। और रामायण में लिखा है ना, साधु तो होए न कारज हानि। तो महाराज जी कहते थे साधु से कोई कार्य की हानि थोड़ी होती है। अरे इन्होंने परीक्षा मेरी ली, भगवान की ऐसी इच्छा थी। भजन की भीख जो भिखारी दीन होता है उसी को भगवान देते हैं, क्योंकि दीन बंधु हैं। दीन बनोगे तभी बंधुत्व तो उनका प्रकट होगा, अहंकारी बनोगे तो बंधुत्व भगवान का नहीं प्रकट होता। भजन की भीख भिखारी अर्थात जो दीन होता है भगवान उसको देते हैं। फिर महाराज जी ने उस आदमी की, उस साधु को बड़ी खातिर करवाई जिसने दांत से महाराज जी की उंगली काट खाया था, और फिर बहुत समझा बुझा करके उसका दुख दूर करके तब भेजा। महाराज जी की उंगली धोई गई। महाराज जी ने दवाई नहीं लगाने दिया। बोले बोले कोई बात नहीं भाई, इसमें दवाई लगाने की क्या बात है, तो बिना दवाई के ठीक हो गए हो घाव। और घाव तो हो गया था क्योंकि साधु ने बहुत जोर से काटा था। और एक साधु जो सीता कुंड के पास गुफा में रहते थे, वो प्रसाद पाने के लिए देरी से आए। हजारों साधु सेवक प्रसाद पा चुके थे। भंडारी ने एक हंडी में कढ़ी पकौड़ी बचा के रखी थी। तो भंडारी ने कहा उस साधु से जो देरी से आए थे कि देखो यही शुद्ध बचा हुआ है कढ़ी पकौड़ी, ये हंडी में अर्थात मटकी में रखा हुआ, तुम इसको ले जाओ, भगवान को भोग लगाओ कढ़ी पकौड़ी का, फिर प्रसाद पाना। और तो सब जूठा कूठा बचा है, मैं कैसे दे दूं भगवान के भोग के लिए। तो महाराज वो साधु जो जो उसको हंडिया दिया था कढ़ी पकौड़ी वाली भंडारी जी ने, वो गुस्सा हो गया और वो हंडिया लेकर के आया महाराज जी के पास, Raghunath Das Ji बाबा के पास। वो महाराज जी के पास तो बहुत लोग बैठे हुए थे और वो साधु चबूतरे पर चढ़ गया जहाँ बड़े महाराज जी थे, और उसने हंडिया को महाराज जी के ऊपर ही जोर से पटका। कड़ी पकौड़ी से भरी हुई हंडिया महाराज जी के ऊपर दे मारा।
और वो हंडिया जो थी एक खंबे में लग गई, महाराज जी को नहीं लगी, एक खंबे में लग गई और लग कर फूट गई। और जो उसमें कढ़ी पकौड़ी थी वो बिखर करके महाराज जी के ऊपर पड़ी। हंडिया तो नहीं पड़ी, कढ़ी पकौड़ी पड़ी जरूर। तो महाराज जी के शरीर में कढ़ी लग गई, पकौड़ियाँ चिपक गई और वो साधु चला गया गुस्सा में। वो कढ़ी पकौड़ी पटक करके वो हंडिया खंबे पर, खंबे पर अनजान में लगी, वो तो महाराज जी के ऊपर ही पटका था, लेकिन कढ़ी पकौड़ी महाराज जी के ऊपर लग गई और वो साधु गुस्सा में बड़बड़ाता हुआ चला गया। तो महाराज जी ने आंखें खोली और कहा, अरे भाई कढ़ी पकौड़ी कैसे खा ले, उसको तो महाप्रसाद रोटी दाल चावल साग सब देना चाहिए ना, केवल कढ़ी पकौड़ी दिया तो कैसे खाए। तो भंडारी ने कहा कि महाराज जी भंडार में शुद्ध यही बचा था भोग लगने के लिए और सब अमनिया नहीं था, यही था जो भगवान को भोग लगने के लिए दिया जा सकता था, इसलिए यही दिया। श्री महाराज जी ने कहा दस सीधा पक्का सामान दे आओ। दस सीधा का मतलब कि दस लोगों का भोजन बन जाए इतना सामान दे के आओ। और महाराज संत लोग ले गए उस साधु के पास जो हंडिया महाराज जी के ऊपर फेंक के मारा था। उसने सब सामान रख लिया वहां कुटिया में और मुंह में अपने कालिख लगा करके आया। महाराज जी को दंडवत किया, फिर एक पैर पर खड़ा होकर जो हाथ जोड़ के रोने लगा कि हमने आप जैसे परम दयालु को हंडिया से मारा है फेंक करके। महाराज जी ने कहा तुम तो बड़े साधु हो, क्रोध आया था अपना काम करके चला गया, तुम्हारी कोई गलती नहीं, क्रोध उस समय आ गया था तुम्हारे ऊपर, तुम्हारा कोई दोष नहीं है, वो तो विकार बाहर से आया था फिर चला गया, अब तुम निर्मल हो। देखो क्रोध ने तुम्हारे साथ कितनी नेकी की कि तुम भोजन के लिए आए थे, न मिला कढ़ी पकौड़ी मिली तो हमारे पास आए लाए तो हमसे भगवान ने फिर दस सीधा पक्का सामान भिजवा दिया। महाराज जी ने उसे खूब मिठाई खिलाई पेट भर और राशन खूब दिया। तो कहा आप जाओ खूब भोजन बनाओ, भगवान को भोग लगाओ, तुमको आज देर हो गई। ऐसा महाराज जी ने नहीं किया कि कहा कि तुम क्यों हंडिया पकड़ पटक के मुझको मारे, बोले तुमको देर हो गई आज जाओ भोजन बना के भोग लगाओ।
फिर गया वो साधु भोजन बनाकर अपने शालिग्राम को भोग लगाया। रात में भगवान ने उसे स्वप्न दिया, कहा देखो साधु जो होते हैं वो बुराई करने वाले के साथ भलाई करते हैं। वो साधु दूसरे दिन महाराज जी के पास आया और सपने का पूरा हाल बताया। श्री महाराज जी ने कहा तुम अपने ठाकुर जी के लिए रोजाना भोग ले जाया करो, यहाँ से तुमको बनाने में तकलीफ होती है, यहीं से बना बनाया ले जाया करो, भोग लगाओ। तब से वो संत जिन्होंने हड़िया पटका था क्रोध में, महाराज फिर बाबा Raghunath Das Ji के पास अर्थात बड़ी छावनी से ही भोग ले जाते थे। इतने तो दयालु महाराज जी थे, किसी की गलती पर उनको नाराजगी नहीं होती थी, गुस्सा ही नहीं आता था। एक बार की बात है, एक साधु आए और महाराज जी को गालियां देना शुरू किया। तो महाराज जितने भक्त लोग थे, शिष्य लोग थे, वो तो बहुत नाराज हुए कि ये देखो क्या बक रहा है, ये तो बाबा को गाली दे रहा है, बाबा Raghunath Das Ji को गाली दे रहा है, महाराज जी को। तो साधु सेवक लोग बिगड़े उसके ऊपर। तो श्री महाराज जी ने कहा भाई तुम सब चुप रहो। तो सब बोले कि महाराज जी गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है कि हरिहर निंदा सुने जो काना, पाप होए गोघात समाना। हम गुरु की निंदा कैसे सुने, हमारे लिए तो हरिहर आप ही हैं। तब महाराज जी ने कहा हम तो खुद सुन रहे हैं ना, जो बोल रहे हैं वो, वो हम तो सुन रहे हैं। तुम्हारी गति हमारी बात से होगी, गोसाई जी की बात से नहीं होगी। इस समय मेरी बात मानो, तुम लोग उसको कुछ नहीं बोलो। तब सब शांत हो गए। महाराज जी के उपदेश से सबको शांति प्राप्त हुई। गर्मी का महीना था, महाराज जी ने उसे खूब बढ़िया मिठाई खिलाई जो गाली बकता हुआ आया था, और उसको दो अचला और सात सात हाथ के दो साफी अर्थात बड़े बड़े चादर, दो अचला कटिवस्त्र और दो बड़े बड़े चादर दिए, पांच पांच हाथ की चार लिंगोटी, ये और बड़ा बिछाने का चादर, एक आसन, एक लोटा, थाली, गिलास दे करके एक कुटी में आसन लगवा दिया। कहा खूब भजन करो। गाली देने वाले के लिए ऐसा व्यवहार किया महाराज जी ने। बोले खूब भजन करो, आनंद से रहो। फिर महाराज वो साधु तो बिल्कुल बदल गया, उनका संत का स्वभाव एकदम बदल गया, तमोगुण उनका भाग गया और वो सात्विक हो करके बड़ी छावनी में भजन करने लगे।
और जात के ठाकुर थे वो, गुस्सा उनको बहुत आता था, लेकिन वो गुस्सा सब खत्म हो गया उनका। भगवान की दया हो गई, महाराज जी की कृपा हो गई। सब उनकी तारीफ करते थे कि देखो कितने निर्मल हो गए। पहले तो क्रोध में ही रहते थे, गाली बकते रहते थे, अब कितने निर्मल हो गए। और वो साधु सबकी सेवा करने लगे। सबकी सेवा करते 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 महाराज जी का आशीर्वाद प्राप्त करते करते उनके पट खुल गए, अर्थात दिव्य दृष्टि प्रकट हो गई भक्तों। ऐसी है संत सेवा की अपार महिमा। महाराज जी के चरित्र की और बातें मैं आपको सुनाऊंगा फिर। आज महाराज जी के चरणों में प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।